Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं आपका हमारे चैनल Kautilya Study Zone में स्वागत करता हूं। हमने जो एक HARYANA GENERAL KNOWLEDGE की एक टॉपिक वाइज सीरीज स्टार्ट की थी, उसमें आज हम लेकर आ रहे हैं कि हरियाणा का उदय कैसे हुआ। तो आइए इसमें हम डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें हरियाणा का उदय, ये हमारा आज का टॉपिक रहेगा। इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में अंग्रेज़ों ने हरियाणा को पंजाब का हिस्सा बना दिया। अठारह सौ अट्ठावन में क्या किया गया, जो हरियाणा का क्षेत्र था उसको पंजाब में शामिल कर दिया गया। और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक, जब तक भारत आज़ाद नहीं हुआ अंग्रेज़ों से, तब तक हरियाणा का जो क्षेत्र था वो पंजाब का ही हिस्सा बना रहा। उसके बाद हम देखते हैं कि हरियाणा को एक अलग राज्य बनाने के लिए कब कब इसके बारे में मांग उठती रही। तो पंजाब के मुख्यमंत्री भीमसेन सच्चर के शासन के दौरान नाइनटीन फोर्टी नाइन ईस्वी में पंजाब प्रांत में जो एक भाषा को लेकर के काफ़ी विरोध उत्पन्न हुआ, जिसमें एक हिंदी भाषी आंदोलन भी हुए और पंजाबी भाषा आंदोलन भी हुए। तो उसका, उसके समाधान के लिए क्या किया गया कि एक सच्चर फार्मूला बनाया गया। उसके बारे में भी हम डिटेल से देखेंगे। और जो सच्चर फार्मूला था वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को लागू कर दिया गया। कब लागू किया गया सच्चर फार्मूला? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन उसके बाद पंजाब में प्रताप सिंह कैरों के शासनकाल के दौरान, यानी जब मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरों बने नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से लेकर नाइनटीन सिक्सटी फोर, उसके दौरान भी अलग राज्य की मांग उठती रही। इसके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाबी सूबे की मांग किसने की। तो नाइनटीन फोर्टी एट में मास्टर तारा सिंह, उनकी, उन्होंने अपने जो पत्र था अजीत, उसके अंदर पंजाबी सूबे से भी अलग एक सिख राज्य की मांग की कि अलग से एक सिख राज्य होना चाहिए। और जो कम्युनिस्ट पार्टी थी पेप्सू, पेप्सू क्या जाएगा तब Patiala and East Punjab State Union ने पंजाबी सूबे की बात जो उठाई थी वो काफ़ी लोगों को पसंद भी आई कि अलग से पंजाबी सूबा होना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे सच्चर फार्मूला। तो पंजाबी भाषी लोगों ने कहा, यानी जो क्षेत्र में लोग पंजाबी भाषा बोलते थे, उन्होंने कहा कि वो हिंदी नहीं पढ़ेंगे। और जो हिंदी भाषी लोग थे उन्होंने कहा कि वो पंजाबी नहीं पढ़ेंगे। दोनों साइड भी विवाद उत्पन्न हो गया। और इस विवाद को, इस विवाद के समाधान के लिए जो पंजाब के उस टाइम के तत्कालीन मुख्यमंत्री थे भीमसेन सच्चर, उनके द्वारा इसका समाधान निकाला गया। इसलिए इस फार्मूले को क्या कहा जाता है? सच्चर फार्मूला। क्या कहा जाता है इसको? सच्चर फार्मूला कहा जाता है। और इस सच्चर फार्मूले को लागू कब किया गया, ये आपको ध्यान रखना है कि सच्चर फार्मूला लागू कब किया गया, एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को इसको लागू किया गया। और पंजाब का जो क्षेत्र था उसको दो क्षेत्रों में बांट दिया गया भाषा के आधार पर। दो क्षेत्र कौन से कौन से आ जाएंगे, एक पंजाबी क्षेत्र हो जाएगा और एक हिंदी क्षेत्र। तो हिंदी क्षेत्र में कौन कौन सा जो क्षेत्र शामिल किया गया, वो किया गया रोहतक, गुड़गांव, करनाल, अंबाला। अंबाला में सिर्फ अंबाला की जगाधरी और नारायणगढ़ तहसील को शामिल किया गया। इसके अलावा हिसार जो घग्गर नदी के दक्षिण का भाग था वो, और कांगड़ा, ये हिंदी क्षेत्र में शामिल किया गया। बाकी सारा का सारा क्या क्षेत्र था वो पंजाबी क्षेत्र बना रहा। और एक और इसमें कहा गया कि जो पंजाबी क्षेत्र में है, पंजाबी क्षेत्र में जो सरकारी भाषा है वो पंजाबी होगी, लेकिन हिंदी क्षेत्र हिंदी क्षेत्र में हिंदी होगी। और हिंदी क्षेत्र के हर स्कूल में पंजाबी और पंजाबी क्षेत्र में हिंदी को, यानी अगर पंजाबी भाषा को सरकारी भाषा बनाया गया तो वहाँ पे हिंदी को दूसरी भाषा के रूप में पढ़ना पड़ेगा, और जो अगर हिंदी को सरकारी भाषा बनाया गया यानी हिंदी क्षेत्र में, तो वहाँ पर पंजाबी को दूसरी भाषा के रूप में पढ़ना पढ़ा जाना जरूरी कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया गया। और उसके बाद जो पेप्सू थी, यानी जब Patiala and East Punjab state union सरकार थी, उसने भी यही क्षेत्र यही फार्मूला अपने क्षेत्र में भी लागू कर दिया। तो ये फार्मूला लोगों को पसंद नहीं आया कि जहाँ हिंदी बोलते हैं वो पंजाबी को क्यों पढ़ेंगे, और जो पंजाबी भाषी लोग हैं वो हिंदी को क्यों पढ़ेंगे। तो इस फार्मूले को लोगों ने नापसंद किया और ये सच्चर फार्मूला शुरू से ही क्या हुआ, असफल हो गया, इसको सफलता नहीं मिली। उसके बाद हम बात करें कि राज्य पुनर्गठन आयोग। राज्य पुनर्गठन आयोग 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन भारत सरकार ने राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया, क्योंकि भाषा को लेकर के काफ़ी विवाद चल रहा था, तो भाषा के आधार पर राज्य बने या ना बने इसके लिए एक आयोग बनाया गया, जिसके अध्यक्ष कौन थे, सैयद फजल अली। इसलिए इसको आयोग को क्या कहा जाता है, फजल अली आयोग भी कहा जाता है। और इसने 1956 में अपनी रिपोर्ट दी, और रिपोर्ट में जब आयोग ने रिपोर्ट दी तो रिपोर्ट के कारण हरियाणा तथा पंजाब दोनों को बड़ी निराशा हुई, क्योंकि आयोग ने ये कहा कि भाषा के आधार पे राज्य का गठन नहीं होना चाहिए। 24 जुलाई 1956 को पंजाब सरकार ने जो क्षेत्रीय फार्मूला था वो लागू कर दिया। और 1957 में प्रताप सिंह कैरों ने, जो उस समय पंजाब के मुख्यमंत्री थे, इस योजना को पूरी तरह सफल होने के अवसर नहीं दिए, यानी अलग से राज्य नहीं बनने दिया। इस वजह से जो क्षेत्रीय योजना थी वो भी असफल हो गई।
जो 1956 में जैसे हमने बात की कि फजल अली आयोग ने जो रिपोर्ट दी उसमें पंजाब जो प्रांत था उसको ज्यों का त्यों रखा गया, क्योंकि आयोग का मानना था कि नए राज्यों के गठन से जो भाषा का विवाद है वो समाप्त नहीं होगा, अपितु दोनों भाषाएं यानी जो पंजाबी और हिंदी दोनों भाषाओं का क्या होगा, अहित ही होगा। इसलिए उन्होंने ये कहा कि पंजाब को ज्यों का त्यों रखा जाए। अप्रैल 1956 में केंद्र सरकार द्वारा जो क्षेत्रीय फार्मूला था वो लागू करके पंजाब प्रांत को पंजाब हरियाणा दो क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया। अलग से राज्य नहीं बनाया, सिर्फ दो दो क्षेत्रों में बांट दिया गया। तो हिंदी क्षेत्र में कौन कौन से शामिल किए गए? हिंदी क्षेत्र में हिसार, रोहतक, गुड़गांव, करनाल, अम्बाला, अम्बाला में अम्बाला, जगाधरी और नारायणगढ़ तहसीलें, महेंद्रगढ़, कोहिस्तान जो पटियाला जिले में है, और इसके बाद संगरूर, संगरूर में जींद, नरवाना तहसीलें, और उसके बाद शिमला और कांगड़ा, और बाकी का सारा का सारा क्या बना रहा, पंजाबी क्षेत्र बना रहा, लेकिन अलग राज्य नहीं बनाया गया। और क्षेत्रीय फार्मूला लागू कब किया गया ये हम बात कर चुके हैं कि 24 जुलाई 1956 को क्षेत्रीय फार्मूला को लागू कर दिया गया। फिर उन्नीस सौ सत्तावन में पंजाब में हिंदी आंदोलन हुआ। पंजाब में जो लोग हिंदी बोलते थे उन्होंने आंदोलन किया। उसके बाद जब ये आंदोलन हिंदी आंदोलन हुआ तो जो पंजाबी क्षेत्र था उन्होंने अपनी अलग पहचान की, उनमें भावना जागृत होगी, अपना भी अपनी भी अलग पहचान होनी चाहिए। 1960 में सिखों के नेता मास्टर तारा सिंह ने पंजाबी सूबे के लिए आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया और अलग सिख राज्य की मांग की। उसके बाद में 1965 में संत फतेह सिंह फतेह सिंह ने अलग पंजाबी सूबे के लिए कि अलग पंजाबी राज्य होना चाहिए, इसके लिए अनशन किया और आंदोलन किए, जिसकी वजह से 23 सितंबर 1965 को, कब? 23 सितंबर 1965 को लोगों के दबाव में आकर सरकार ने अलग से विभाजन के लिए कि अलग राज्य बना दिया जाएगा, इसके लिए सरदार हुकम सिंह की अध्यक्षता में अलग से एक कमेटी का गठन कर दिया। और कमेटी ने अलग, इस कमेटी ने कहा कि अलग राज्य होना चाहिए और उसके फैसले को सही मानते हुए भारत के गृह राज्य मंत्री संसद के दोनों सदनों में पंजाब पुनर् पंजाब के पुनर्गठन के संबंध में संसदीय समिति के गठन संबंधी निर्णय की घोषणा कर दी कि इसके अलग राज्य बनाने के लिए एक संसदीय समिति का गठन किया जाएगा, इसकी घोषणा कर दी गई। और हुकम सिंह की कमेटी की सिफारिशों को मानते हुए सरकार ने 23 अप्रैल 1966 को, कब? 23 अप्रैल 1966 को जेसी शाह की अध्यक्षता में एक सीमा आयोग का गठन किया गया। सीमा आयोग का गठन कब किया गया? 23 अप्रैल 1966 को जेसी शाह की अध्यक्षता में। और जो आयोग के और सदस्य थे, कुल आयोग में तीन सदस्य थे, जिसमें जेसी शाह अध्यक्ष हो गए, एस दत्त और एम एम फिलिप, ये तीन इसके सीमा आयोग के सदस्य थे।
और आयोग द्वारा जो एक सीमा आयोग बनाया गया, इस आयोग द्वारा इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को प्रतिवेदन दिया गया, जिसके में उन्होंने कहा कि हरियाणा में निम्नलिखित क्षेत्र को शामिल किया जाना चाहिए। तो कौन कौन से क्षेत्र हो जाएंगे? हिसार, महेंद्रगढ़, गुड़गांव, रोहतक, करनाल जिला, जींद तहसील, चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील, नारायणगढ़, अंबाला एवं जगाधरी तहसील, ये हरियाणा क्षेत्र के अंदर शामिल कर दी जाए। तो जब आयोग ने संस्तुति दी, अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, कि आयोग की रिपोर्ट देने के बाद पुनर्गठन विधेयक उन्नीस सौ छियासठ की लोकसभा द्वारा 28 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को पारित कर दिया गया। तो ये राज पंजाब पुनर्गठन विधेयक 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को लोकसभा से पास हो गया और 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को अलग से हरियाणा राज्य का निर्माण हुआ। कब हुआ? 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को अलग से हरियाणा राज्य की स्थापना कर दी गई। और जो हरियाणा राज्य बना तो इसके प्रथम राज्यपाल बनाया गया श्री धर्मवीर जी को और मुख्यमंत्री बनाया गया पंडित भगवत दयाल शर्मा को प्रदेश का प्रथम मुख्यमंत्री बनाया गया। इसके अलावा इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि पंजाब हरियाणा सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे। जो अभी सीमा आयोग बनाया गया तो उसके अध्यक्ष कौन थे? जस्टिस जेसी शाह। जेसी शाह को अध्यक्ष बनाया गया और इसके अलावा दो सदस्य और थे, एस दत्त और एम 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 फिलिप, इसके दो अन्य सदस्य थे। उसके बाद हम बात करेंगे हरियाणा राज्य का गठन संविधान के किस संशोधन द्वारा, यानी संविधान में कौन सा संशोधन किया गया, तो ये संशोधन किया गया अठारहवां, उन्नीस सौ छियासठ में किया गया। अठारहवें संशोधन के द्वारा हरियाणा को अलग राज्य का दर्जा दे दिया गया। पंजाब पुनर्गठन के लिए संसदीय समिति जो बनाई गई, जो संसदीय समिति बनाई गई थी वो किसके नेतृत्व में बनाई गई थी? वो बनाई गई थी सरदार हुकम सिंह के, और इसी की सिफारिशों को मानते हुए एक सीमा आयोग का गठन किया गया था। हुकम सिंह समिति की सिफारिश पर सीमा आयोग कब बनाया गया? तो सीमा आयोग बनाया गया तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। अभी हमने बात करी कि जेसी शाह आयोग में कुल कितने सदस्य थे, तो जेसी शाह आयोग में कितने सदस्य थे? तीन। फिर हम बात करें कि पंजाब विधानसभा के चुनाव कब हुए, तो पंजाब विधानसभा के चुनाव उन्नीस सौ सैंतीस में हुए थे। हरियाणा पूर्वी पंजाब का हिस्सा कब बना? ये बना उन्नीस सौ सैंतालीस में। इसके बाद हम बात करें कि पंजाबी सुन्नी सूबे की मांग की प्रतिक्रिया में अलग हरियाणा की मांग कब शुरू हुई, तो ये हुई उन्नीस सौ अड़तालीस में।
फिर हम बात करेंगे एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा राज्य बना, तब इसमें कितने ज़िले शामिल थे? ये हम पिछले वीडियो में भी देख चुके हैं कि सात ज़िले शामिल थे। फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई? तो ये की गई उन्नीस सौ छप्पन में। उन्नीस सौ पैंसठ में किसने पंजाबी सूबे की स्थापना हेतु मरण अनशन किया था? तो ये किया था फतेह सिंह ने। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को जैसी शाह की अध्यक्षता में बने सीमा आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब दिया, यानी अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? तो ये की इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। इस आयोग के एक सदस्य ने चंडीगढ़ सहित खरड़ तहसील को हरियाणा में शामिल करने के विरुद्ध मत प्रकट किया, यानी उसके खिलाफ मत प्रकट किया, तो ये थे जैसी शाह आयोग के एक सदस्य ने। पंजाबी विवाद के दौरान कौन हिंदी क्षेत्रीय समिति के अध्यक्ष चुने गए? तो हिंदी क्षेत्रीय समिति के अध्यक्ष चुने गए बलवंत तायल। और सीमा आयोग की संस्तुति के तहत पंजाब पुनर्गठन विधेयक कब पारित किया गया? तो ये किया गया अठारह सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को। और जो सच्चर फार्मूला वो कब लागू किया गया? वो किया गया उन्नीस सौ उनचास में। इसके बाद हम बात करेंगे जब हरियाणा का गठन हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, उस समय हरियाणा विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी रखी गई थी? फिफ्टी फोर, जो नाइनटीन सिक्सटी सेवन में बाद में कितनी कर दी गई? एटी वन। और नाइनटीन सेवेंटी सेवन में जब परिसीमन आयोग आया तो उसके अनुसार सीटें कितनी कर दी गई? बढ़ाकर नाइन्टी कर दी गई। उसके बाद हम बात करेंगे हरियाणा की मुख्य भाषाएं कौन कौन सी है। हरियाणा मुख्य भाषाएं हिंदी, पंजाबी और उर्दू है। उसके बाद हम देखेंगे हरियाणा पंजाब से अलग हुआ तब हरियाणा के हिस्से में कितना हिस्सा आया था, यानी क्षेत्रफल के हिसाब से कितना हिस्सा आया था, तो ये आया था पैंतीस दशमलव आठ आठ प्रतिशत जो क्षेत्रफल था, कुल कुल क्षेत्रफल का पैंतीस दशमलव आठ आठ प्रतिशत वो हरियाणा को दे दिया गया। तो आज हमने देखा कि हरियाणा का उदय कैसे हुआ, उसके लिए कौन-कौन से आयोग बने। तो अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.